नमस्कार दोस्तों, मैं विनय सिंह आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल मनी मैटर्स में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से गवर्नमेंट की नई स्कीम्स आई है जिसमें कि ABHA CRAD को CGHS CARD से जोड़ने का प्रस्ताव दिया गया है, जिससे कि आपकी जो हेल्थ हिस्ट्री है वो सही तरीके से मॉनिटर की जाए। इस जो NOTIFICATION है वो जो जारी किया है वो 11 जनवरी 2023 को जारी किया गया है। इसमें यदि आपके पास CGHS CARD होल्डर है और आपके पास अगर ABHA यानी AYUSHMAN BHARAT हेल्थ जो स्कीम्स है इसके तहत भी अगर आयुष्मान कार्ड है तो इन दोनों को ज्वाइंट कर दिया जाएगा, और अगर नहीं है तो एक जो AYUSHMAN BHARAT जिसमें कि पूरे भारत के लोगों का हेल्थ के रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशंस है वो जो रखी जाती है उसको CGHS CARD से जोड़ने का प्रस्ताव आया है। इस NOTIFICATION में क्या-क्या विशेषताएं हैं ये पूरी विशेषताएं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने CGHS CARD को ABHA CRAD के साथ में जोड़ सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ABHA क्या है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो द्वारा 2020 में लाई गई बहुत ही अच्छी स्कीम्स है, जिसमें सभी भारत के सभी लगभग नागरिकों को कवर किया गया है और उनको 5 लाख तक का निःशुल्क चिकित्सा उपलब्ध करवाने की कोशिश की गई है। इसकी जो आईडी होती है वो जो जैसा कि आप देख रहे हैं इसी तरीके से कुछ बनती है, वो कैसी होगी वो भी इस वीडियो में आप जानेंगे। अब ये देखिए, अगर ABHA के बारे में बात करें कि ABHA क्या है, तो एक कार्ड है जो कि 14 डिजिट इसमें नंबर होते हैं, जो नंबर आपकी आइडेंटिटी आइडेंटिटी शो करते हैं। ये नंबर ही आपकी एक हेल्थ आइडेंटिटी नंबर है। तो इसको बनाना किस तरीके से, अगर वो डिटेल वीडियो चाहिए तो वो आपको मैं अलग वीडियो में बता दूंगा। अब होता क्या है कि इस जो NOTIFICATION है उसकी जो मेन मेन पॉइंट्स है वो आपको बता देता हूँ। इसमें ABHA को लिंक करने के लिए प्रस्ताव दिया गया है, जिससे कि आपकी सारी मेडिकल रिपोर्ट्स वो जो ABHA में लिंक्ड होती है वो आपके CGHS जो भी डॉक्टर्स होंगे उसके सामने उनके सिस्टम पे डिस्प्ले हो जाएगी। जिस तरीके से technology बहुत तेज़ी से बढ़ रही है उसी technology का पूरा उपयोग करने के लिए ये स्कीम्स लाई गई है। इसके साथ साथ में ये एक बहुत ही सेफ़ है, जहाँ पर अगर किसी पेशेंट्स को कोई दिक्कत हो जाती है तो उसकी पास हिस्ट्री क्या थी हो सकता है वो ना बता पाए, पर उसका जो ये ABHA और CGHS जब मर्ज हो जाएंगे तो पूरी डिटेल्स डॉक्टर के सामने खुल जाएगी। इसके साथ साथ में आपको बताते हैं ABHA नंबर होता है वो विभिन्न प्रकार की जो गवर्नमेंट की स्कीम्स होती है, चाहे वो स्टेट से रिलेटेड हो चाहे सेंट्रल से रिलेटेड हो, सारी स्कीम्स में जो भी आप ट्रीटमेंट लेते हो उन सबको कवर करता हुआ ये आपको नंबर, इसी नंबर में आपका सब कुछ कवर होता है यदि आपने ABHA की आईडी बना रखी है तब। और इसी आईडी को आपके अच्छे के लिए, जिससे कि आप अपना CGHS जोड़ पाएँ, उसके लिए ये स्कीम्स लाई गई है। अब इसमें कुछ स्टेप्स है किस तरीके से आप जोड़ेंगे। तो सबसे पहले तो आपको CGHS की जो ऑफिशियल वेबसाइट है H T T P S C G H S dot N I C dot in के थ्रू आप उस साइट पे जाएंगे। उस जब साइट पे जाएंगे कोई इस तरीके का आपको जो है विंडो खुलेगी। इस विंडो में जैसे कि मैंने दिखा रखा है आपको, जो बेनिफिशरी वाला कॉलम है उसके उसको आपको डाउन कर स्क्रॉल डाउन करवाना है, ओवर करवाना है, और उसी पे जब माउस करके आप करोगे तो बेनिफिशरीज वाला कॉलम खुल जाएगा। इसी बेनिफिशरीज वाले कॉलम आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से साइट आपका जो है आइडेंटिफिकेशन एक तरीके से लॉगिन करवाएगी। तो लॉगिन के लिए जो आपकी बेनिफिशरी आईडी जो CGHS CARD के ऊपर होती है उसी आईडी के को डाल के आपको लॉगिन करना है। यदि आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर रहे हैं तो आपको इसको जनरेट करना पड़ेगा, आपको इसको कार्ड बनाना पड़ेगा। इससे पहले यदि आपके पास अकाउंट है तो आप इसको लॉगिन करके कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से आपका जो है जब आप लॉगिन कर लेते हैं तो डिटेल खुल जाती है, जैसे कि मेरा खुल रखी है। तो इसमें जब आप करते हैं आपको रीसेट पासवर्ड के थ्रू भी इसमें आ सकते हैं, और अगर पासवर्ड आपको याद है तो आप डायरेक्ट लॉगिन करके आ जाएंगे। तो ये इस तरीके से पेज खुल जाएगा जहां आपकी पूरी डिटेल खुल जाएगी। इसके बाद अब ABHA के साथ में आपको किस तरीके से करना है, तो यहीं पर आपको देखिए अपडेट में जब जाएंगे, अपडेट में क्रिएट ऑब्लिक लिंक ABHA ID, ये आपको अपडेट वाले सेक्शन में मिल जाएगा। इसको आप क्लिक करके इसमें आपको मोबाइल नंबर डालना है अपना, और जिस मोबाइल नंबर के साथ में आपका आधार कार्ड है उस मोबाइल नंबर को आप नीचे लिंक कर दीजिए। इसके बाद जब नेक्स्ट में आएगा, ये सब जब लिंक करने के बाद आप इसको इसे जैसे कि आपको विंडो में दिखाई दे रहा है, आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा और आगे आपकी लिंक जो है वो क्रिएट हो जाएगी। जब क्रिएट हो जाती है तो आप देखिए आपके इस तरीके से उसके बाद आपकी जब खुद की हो गई है, इसी में के बाद जब नेक्स्ट विंडो आप जाते हैं तो आपके पूरे फैमिली की डिटेल्स आ जाएगी। जैसे मेरे कार्ड के ऊपर चार मेंबर है तो चारों का यहाँ पे आपकी डिटेल्स खुल रखी है। अब नेक्स्ट जब है, अगर आपको ABHA ABHA का आपके आईडी पता है तो, तो आप डायरेक्ट इसको इंसर्ट करके लिंक कर देंगे। अगर नहीं पता है तो सबसे पहले आपको ABHA की आईडी बनानी पड़ेगी। यहाँ पर आपको देखिए दो बेनिफिट बेनिफिट हो जाते हैं। यदि आपके पास ABHA आईडी नहीं है तो भी आप इस तरीके से ABHA आईडी क्रिएट भी कर सकते हैं, और अगर आप इससे नहीं, अगर बाहर से करना चाहते हो तो ABHA की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप इसकी आईडी क्रिएट करने के बाद वो यहाँ नंबर डालने के बाद आप लिंक कर पाएंगे। पर यहाँ आपको मैं पूरी पूरी प्रोसेस बता रहा हूँ, यहीं आपकी आईडी भी क्रिएट हो जाएगी और आपका लिंक भी हो जाएगा। तो अब ये जिस तरीके से ABHA अगर हो गया तो अब इसके बाद आपको प्रिंट अपना कार्ड प्रिंट कर लेना है, और जो आपका ABHA आईडी आएगी उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आधार कार्ड के ओटीपी के साथ लिंक करने के बाद आपका जो है इस तरीके से ये खुल जाएगा। अब यहाँ देख लीजिए, इसमें जैसे मैंने कर लिया, मेरे बाद ये क्रिएट और लिंक के बाद है, तो लिंक आपको करना है इसी CGHS CARD के साथ में अपनी ABHA आईडी को यहाँ पे आप लिंक कर देंगे।
तो ये आपके चारों जितने जितने मेरे पास चार कार्ड है तो चारों पे शो कर गया। अगर आपके पास एक कार्ड है तो आपका जो भी कार्ड होगा या फिर दो कार्ड है या छः कार्ड, जो भी इतने मेंबर होंगे उनके सबके सामने इस तरीके से इस तरीके खुल जाएगा और आपको इस पर क्लिक करना है। क्रिएट लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से विंडो खुल जाएगा। अभी आप देख रहे हैं तो इसमें है create and link using Aadhaar card. इसमें ऑप्शन आता है आधार कार्ड के साथ में आपको लिंक करना है। यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डालना है और इसको चेक करने के बाद ओटीपी क्रिएट करना है। जब ओटीपी आ जाता है तो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल कर देना है और ओटीपी को सबमिट कर दीजिएगा। जब ओटीपी सबमिट कर देता है तो वो देखिए मैच कराता है आपका जो CGHS की डिटेल्स प्लस आभा और आयुष्मान कार्ड, इसकी सबकी डिटेल्स जब मैच कराता है तो लगभग देखिए मेरी फर्स्ट 94 परसेंट बाकी 100 परसेंट मैच हो गई है। तो अब इसने बोल दिया है कि आप प्रिंट ABHA CRAD, यहाँ आपका ABHA CRAD ये प्रिंट करवा दे रहा है। और कुछ इस तरीके से कार्ड जो होता है ABHA CRAD, जैसा कि मैंने आपको पहले दिखाया था उसी तरीके से ये ABHA CRAD मेरा हो गया है, बन गया है। यहाँ पे आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो इस तरीके से ABHA CRAD और इसको लिंक करने की पूरी प्रोसेस जो कि मैंने आपको इसमें बता दी है। आशा करता हूँ आप बहुत ही अच्छी तरीके से।